आप सभी प्यारे व्यूअर्स का welcome है Yet Your English Tutor पे। मेरा नाम है अमन बहल। आज द हिंदू का Editorial नहीं पढ़ेंगे, एक नई एक्सरसाइज करेंगे। The Economist magazine का अफगानिस्तान पे लिखा हुआ एक स्पेशल आर्टिकल अपने क्लास में टेकअप करने वाले हैं। अब देखो ऐसा क्यों कर रहे हैं, आपको अपनी वैरायटी में, अपनी रीडिंग में वैरायटी को लाना होगा। रोज़ आप एक ही टाइप के राइटर को पढ़ोगे तो आप उसमें अपने आप को लिमिट कर दोगे। Exam की रिक्वायरमेंट ये कहती है कि आप हर तरह के राइटर को पढ़ना सीखो। तो हर थोड़े दिनों में मैं किसी फॉरेन मैगजीन से कोई आर्टिकल लेकर के आपको उसको भी रीड करवाता हूँ कॉम्प्रिहेंशन ग्रामर के साथ। तो शुरू करेंगे इस आर्टिकल को, वॉर, Drought और फेमाइन को। ये आपका क्विज है, सब कुछ वैसा ही रहने वाला है जैसा रोज़ चलता है। पहले पूरे मन से पढ़ो, ग्रामर, वोकैब, कॉम्प्रिहेंशन को सीखो और सेशन के लास्ट में क्विज पे अप्लाई करो जो आपने सीखा। आउट ऑफ फाइव आपको फाइव मार्क्स मिलने चाहिए। शुरू करते हैं, चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। War, Drought, Famine. देखिए वॉर तो आप जानते ही हैं, झगड़ा, जंग है ना, युद्ध। ड्रॉट का मतलब होता है सूखा, लैक ऑफ रेनफॉल। और फेमाइन शायद आपके लिए नया वर्ड हो, इसका मतलब होता है अकाल, अक्यूट शॉर्टेज ऑफ फूड। तो कह रहा है जंग, सूखा और अकाल, तीन तीन समस्याएं, तीन तीन फिनोमिनॉन एक साथ आकर के अफगानिस्तान के सर पे पड़े हैं। अब इन वर्ड्स को थोड़ा सा अपने डिटेल में देखते हैं। देखो इसमें भी कुछ कमी है, फेमाइन में भी एक शॉर्टेज होती है और ड्रॉट में भी शॉर्टेज होती है, लेकिन ड्रॉट में शॉर्टेज होती है बारिश की और फेमाइन में शॉर्टेज होती है अनाज की। वैसे तो दोनों कनेक्टेड हैं, बारिश से ही अनाज होगा, है ना, लेकिन ड्रॉट को अपने खासकर सूखे के लिए यूज़ करते हैं, फेमाइन को अपने अकाल के लिए यूज़ करते हैं, दोनों में शॉर्टेज रहती है। अब इस ड्रॉट नाम के वर्ड पे आपको कई कंफ्यूजन देखने को मिलेंगी। जैसे एक वर्ड है ड्रॉट, ये देखो ये है ओ यू जी एस टी, है ना, अकाल सूखा, और ये है ए यू जी एस टी। अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है एक सिप, यानी कि एक बड़ा सा घूंट, बड़ा सा, है ना, और किसका? किसी बेवरेज का। पानी भी हो सकता है, कोई अल्कोहलिक बेवरेज भी हो सकती है, कोई सॉफ्ट ड्रिंक भी हो सकती है, कोई हार्ड ड्रिंक भी हो सकती है, हार्ड एंड फास्ट नहीं है। अगर बियर का ले रहे हो, पानी का ले रहे हो, वोडका का ले रहे हो, रम का ले रहे हो, जूस का ले रहे हो, बड़ा सा अगर घूंट आपने लिया है ना, that is called in English draught. Spelling में फ़र्क देख लेना, ये है अकाल और ये है ड्रॉट, है ना, बड़ा सा घूंट। अब देखो इस ड्रॉट वर्ड की एक और खासियत है, इसके अगर आगे आप एस लगा दें, एस लगा दें तो इसका मतलब बन जाता है अ गेम। ये मैं आपको दिखा देता हूँ, इसको कुछ लोग बोलते हैं चेकर्स और कुछ लोग बोलते हैं ड्रॉट्स। देख रहे हो, अगर प्लूरल में ड्रॉट वर्ड को लिख दिया जाए तो वो घूंट नहीं रह जाता, वो घूंट से बन जाता है एक गेम इस तरह का, कुछ चेस के जैसा होता है। मुझे तो खेलना नहीं आता, मैं पहली बार देख रहा हूँ, लेकिन होता इस टाइप का है, ठीक है।
अब ये ड्रॉट्स वर्ड है ना, इसकी खासियत और भी है। क्या खासियत है भाई? इसके पीछे एस तो आ रहा है, एस तो आ रहा है, लेकिन ये वर्ड अपने आप में एक सिंगुलर वर्ड है। समझे मेरी बात को? ड्रॉट्स एक गेम का नाम है, जैसे चेस है एक गेम का नाम है, ये सिंगुलर ही ट्रीट होगा, इसके पीछे भले ही एस आ जाए। अब इससे जो कॉन्सेप्ट अपने को कनेक्ट करना है वो ये है कि बहुत सारे ऐसे नाउन्स हैं इंग्लिश में जो होते तो सिंगुलर हैं, लेकिन अपने पीछे प्लूरल वाला एस लिए घूमते हैं और आपको करते हैं कंफ्यूज। एक बार अपने दिमाग पर जोर डालो ऐसे कौन से नाउन्स हैं, फिर मैं आपको सारे नाउन्स एक साथ एक लिस्ट में दिखा देता हूँ। चलो आराम से वीडियो को पॉज कर लेना। कनेक्टिविटी बिठाया करो दिमाग में, है ना, कॉन्सेप्ट्स को अपने को मिक्स करना होता है। ये सभी वो नाउन्स हैं जिनके पीछे एस आता है, जो देखने में आपको लगेंगे कि ये प्लूरल हैं, इनको वर्ब भी आपको मन करेगा कि मैं प्लूरल दे दूं, लेकिन ये नाउन्स एक्चुअली में सिंगुलर होते हैं। ड्रॉट्स मीन्स शैम्बल्स, मीन्स का मतलब होता है तरीका, शैम्बल्स का मतलब होता है अफरा तफरी। एड्स आप जानते हैं एक बीमारी है, मीजल्स खसरा, मम्प्स भी एक बीमारी है, रिकेट्स भी एक बीमारी है, पीछे एस ले रही है लेकिन सबके सब सिंगुलर बीमारियां हैं। इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स दोनों सब्जेक्ट्स हैं, डिसिप्लिन है, एस भले ही लेते हों लेकिन सिंगुलर वर्ब को, वर्ब के साथ जो है इनको लगाया जाता है। आगे बढ़े, आपको लग रहा होगा सर बहुत गहरे में उतर जाते हैं, एक रूल से कई सारे रूल्स कनेक्ट कर देते हैं, कंफ्यूजन को बढ़ा देते हैं, लेकिन अगर आप आंख खोल के देखोगे तो कंफ्यूजन कम हुई है आपकी। ये सभी रूल्स अब एक कहानी के साथ कनेक्ट हो चुके हैं, अब इनको अलग-अलग याद करने की ज़रूरत नहीं है, और यही तरीका होता है इंग्लिश में मास्टरी लेने का। चलिए आगे बढ़ते हैं, नोट्स बनाया करो साफ-साफ अपने। कह रहा there is no choice but to work with the Taliban as distasteful as that is. कह रहा कोई चॉइस नहीं बची है, देयर इज नो चॉइस, कोई भी हमारे पास ऑल्टरनेटिव नहीं है, विकल्प नहीं है। अच्छा किसके सिवा भाई? बट सिवा वर्क विद करने के, साथ में काम करने के, तालिबान नाम की इस ऑर्गेनाइजेशन के, इनके साथ मिलजुल करके कुछ काम करने के। कह रहे चाहे ये कितना भी डिस्टेस्टफुल हो, as distasteful as that is, distasteful समझते हो ना, कितना बेसवादा हो, तो चाहे आपको कितना भी सुनने में बुरा लगे, करने में बुरा लगे कि तालिबानियों के साथ काम करेंगे भाई, इन लोगों को खाना खिलाएंगे, चाहे कितना भी बुरा हो, लेकिन यही ऑल्टरनेटिव हमारे पास अब बचा है। समझ गए सेंटेंस को? सब्जेक्ट है नो चॉइस, वर्ब है इज, अगला सब्जेक्ट आया दैट, उसकी वर्ब है इज। अब, अब दो चीज़ें आप देख रहे हो, एक तो इस बट नाम की प्रेपोजिशन को, और फिर देख रहे हो एज डिस्टेटफुल एज, है ना, इस कंस्ट्रक्शन को। दोनों मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए बट एक कंजंक्शन भी है, एक एडवर्ब भी है, एक प्रेपोजिशन भी है। आज इसका प्रेपोजिशन वाला जो चेहरा है वो आपको बताते हैं। जब बट के बाद में कोई नाउन या इन्फिनेटिव आता हो, क्या आता हो, नाउन या इन्फिनेटिव, तो बट एक प्रेपोजिशन का काम कर रही होती है और एक्सेप्ट फॉर यानी कि सिवा की बात कर रही होती है। जैसे artist want nothing but respect for their art, जो आर्टिस्ट होते हैं, कलाकार होते हैं, उनको कुछ और नहीं चाहिए, और किसके सिवा, बट किसके सिवा, सिवा रिस्पेक्ट के उनकी आर्ट के लिए। तो रिस्पेक्ट नाम के नाउन को बट नाम की प्रेपोजिशन ने अपने साथ में जोड़ लिया, और बट का मतलब है एक्सेप्ट फॉर यानी कि सिवा। और वैसे ही they had no option but to accept our offer, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था सिवा हमारा ऑफर को एक्सेप्ट करने के। यहाँ पे बट नाम की प्रेपोजिशन के बाद में एक इन्फिनेटिव आ रहा है टू एक्सेप्ट। इंग्लिश में बहुत कम ऐसे केसेस हैं जहाँ पे इन्फिनेटिव किसी प्रेपोजिशन को सेटिस्फाई करता है, बट उन चुनिंदा केसेस में से एक केस है। अगर समझ में, बट अपने बाद में इन्फिनेटिव भी ले सकता है अगर किसी काम की जरूरत आपको पड़े, तो बट टू एक्सेप्ट ऐसा लिखें। चलिए, तो यहाँ भी वही हुआ है, but to work with Taliban. ये जो एज एज देख रहे हो ये आपको कई बार करवा चुके हैं, फटाफट अपने रिवीजन कर लेते हैं। एक काम करें, कॉन्सेप्ट करवा दूंगा मैं, लिखा ही हुआ आपके सामने। मेरे को ये बता दो दोनों में से कौन सा सेंटेंस सही है। पहले दिमाग पे जोर डालो, चलो आराम से वीडियो पॉज कर लेना, अब कॉन्सेप्ट समझ लेना। बहुत बार आप देखोगे एज और एज के बीच में एक एडजेक्टिव या एक एडवर्ब को। अब आपको दो चीज़ें याद रखनी है। पहली चीज़ क्या, चाहे तो तू एडजेक्टिव लगा चाहे एडवर्ब लगा, लेकिन लगाएगा पॉजिटिव डिग्री। पहली चीज़ क्या, चाहे तो बीच में सर एडजेक्टिव आ जाए चाहे एडवर्ब आ जाए, किसके बीच में, एज और एज के बीच में, तो लगाऊंगा तो मैं पॉजिटिव डिग्री। दूसरा फॉर्मूला मैं बता देता हूं कब एडजेक्टिव लगाना है और कब एडवर्ब लगाना है। अगर कोई एक्शन हो रहा हो तो एडवर्ब, अगर कोई अवस्था बताई जा रही हो, एक्शन ना हो रहा हो तो एडजेक्टिव। पूरा फॉर्मूला समझ में आ गया। बीच में क्या लगाऊंगा, एडजेक्टिव या एडवर्ब लगाऊंगा। लगाऊंगा क्या, उनकी पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री नहीं लगा सकता। और दोनों में से कौन सा लगाऊंगा, सेंटेंस के रिक्वायरमेंट को देख के देखूंगा। एक्शन के लिए चाहिए तो एडवर्ब, स्टेट के लिए यानी किसी नाउन की अवस्था बतानी हो तो एडजेक्टिव। अब देख लो इसको practically. Mohini is as smartly as Shalini. Mohini जो है उतनी ही स्मार्ट है जितनी की शालिनी है। ये एज एज बता रहा है दोनों को कंपेयर करके, जितनी मोहिनी है उतनी शालिनी है। अब मुझे एक बात बता दो आप, ये स्मार्ट या स्मार्टली या स्मार्टर जो भी आप लगाना चाहते हो, ये है क्या यहाँ पे, स्मार्टली क्या है? ये सर एक एडवर्ब है, पीछे एल वाई आ रहा है। अब मुझे ये बताओ ये किसके लिए आया? ये आया सर मोहिनी के लिए। मोहिनी से कोई काम करवाया गया क्या सर? बिल्कुल नहीं करवाया गया। मोहिनी तो स्मार्ट है, उसकी अवस्था बताई गई है। तो मोहिनी एक नाउन है, उसकी स्टेट बताने के लिए कैसे एडवर्ब लगा दी, तो क्या करें, पीछे का एल वाई निकाल दो। ठीक है, Mohini is as smart as Shalini. क्या मैं स्मार्टर लिख सकता हूं? नहीं लिख सकता, लगेगी तो पॉजिटिव ही डिग्री। स्मार्ट ही लिखूंगा, ई आर भी पीछे नहीं लगाऊंगा। Mohini handle the situation as smarter as Shalini. Mohini ने हैंडल किया सिचुएशन को उतना ही स्मार्टर जितना ही शालिनी ने किया।
अब मुझे बताओ सबसे पहले क्या कंपैरेटिव डिग्री आ सकती है? स्मार्ट, स्मार्टर, स्मार्टेस्ट? नहीं सर, ये तो नहीं आ सकता। लगेगा तो स्मार्ट लगेगा या लग जाएगा स्मार्टली। अब देख लेते हैं दोनों में से सही कौन सा है। मोहिनी के सिचुएशन को हैंडल किए जाने की बात हो रही है, बहुत ही स्मार्टली मोहिनी ने सिचुएशन को हैंडल किया है। वर्ब के लिए, एक्शन के लिए एडवर्ब चाहिए। स्मार्ट एक एडजेक्टिव है, एल वाई लगा दो, स्मार्टली बना दो। तो ये तो है आपका पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट एज एज वाली सिमिली स्ट्रक्चर का, इसको बोलते हैं सिमिली, ठीक है। जब आपका एग्जामिनर इस स्ट्रक्चर को आपको पेपर में देता है मेंस वाले में, तो इसमें थोड़ी कंफ्यूजन आपकी बढ़ा देता है इन वर्ड्स को यूज़ करके। अब ये पूरा कॉन्सेप्ट तो मैं आपको डिटेल में नहीं करवा पाऊंगा, बेसिक ग्रामर में हो चुका है। बस याद इतना रखें, हर एल वाई पे खत्म होने वाला वर्ड एडवर्ब नहीं होता। Motherly, cowardly, friendly, earthly, heavenly, womanly, manly, hilly, ये सब एडजेक्टिव ही हैं। एल वाई भले ही इनके बाद में आ रहा हो। ऐसा क्यों हुआ है ये आप बेसिक ग्रामर में जाके देखो, पूरे आपको लॉजिक से बताया हुआ है। चलिए आगे बढ़े। हम्म, फटाफट से एक लाइक और एक शेयर दे दो वीडियो को, ताकि और स्टूडेंट्स तक पहुंच सक-, पहुंच सके। अ, अब इस आर्टिकल की अपने वोकैब पे नज़र मार लेते हैं पूरी एक साथ। उससे पहले ऐड करना चाहूँगा, देखिए अगर आप किसी Exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, SSC, railways, banking, UPSC, police, teaching या स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम्स, तो इन सभी के लिए मॉक टेस्ट के लिए मैं आपको रेफर करूंगा, सजेस्ट करूंगा Testbook dot com. Industry leader है और इसकी खूबी ये है कि साढ़े चार सौ एग्जाम्स के बत्तीस हज़ार मॉक टेस्ट को एक सिंगल पैकेज बना के इन्होंने रखा हुआ है। अब ये बत्तीस हज़ार मॉक टेस्ट अलग-अलग वैरायटी के हैं, डिफिकल्टी लेवल के, ईजी भी मिलेंगे, मॉडरेट भी मिलेंगे, डिफिकल्ट भी मिलेंगे। आप हर तरीके से अपनी Exam प्रिपरेशन को बूस्ट करेंगे। ये सिंगल पैकेज बत्तीस हज़ार मॉक टेस्ट का सभी एग्जाम्स का एक साल की वैलिडिटी के साथ मिलता है थ्री डबल नाइन में और तीन साल की वैलिडिटी के साथ मिलता है फाइव डबल नाइन में। लेकिन ये प्राइस आपको नहीं देना है, आपको लगाना है कोड वाई टी टेन। जैसे ही इस कोड को लगाएंगे फिफ्टीन परसेंट ऑफ लेंगे, तीन सौ निन्यानवे वाला तीन सौ उनतालीस में और पाँच सौ निन्यानवे वाला फाइव जीरो नाइन में आपको मिल जाएगा। ऐप का लिंक कमेंट सेक्शन में डाल रहा हूँ, फायदा उठा सकते हैं, कोड जरूर लगाएं वाई टी टेन। चलिए अपनी वोकैब शीट है। आज के वर्ड्स हैं अपने पास ब्रेकआउट, टेन्यूअस, रेकॉन और एडमेंट। चारों वर्ड्स अपने ऑलरेडी कर चुके हैं, है ना। एक नया वर्ड है शायद एडमेंट, आज हम पहली बार करने वाले हैं। ब्रेकआउट का मतलब होता है किसी चीज़ का शुरू होना, एक फ्रेजल वर्ब है, स्टार्ट होना, लेकिन स्पॉन्टेनियसली, अचानक से होना। और जनरली ये नेगेटिव फिनोमिनन के लिए यूज़ करें, नेगेटिव नकारात्मक घटनाओं के लिए, अच्छी घटनाओं के लिए नहीं, खराब घटनाओं के लिए। जैसे violence broke out after the elections, election के बाद में हिंसा जो है अचानक से शुरू हो गई, तो खराब चीज़ शुरू हुई है, अचानक से हुई है, तो ब्रोक आउट, ब्रेक आउट की सेकंड फॉर्म। इसको इरप्ट होना और सेट इन होना भी बोलते हैं, सेट इन, जो कि इसका सिनोनिम है, आर्टिकल में आज आप देखने वाले हैं। Winters have set in early this year, इस साल सर्दियों की शुरुआत बड़ी जल्दी हो गई है। सर्दियों को अक्सर नेगेटिव मौसम की तरह देखा जाता है, बहुत हार्श होती है विंटर्स, है ना, खास करके यूरोपियन कंट्रीज में। तो विंटर्स के साथ में नेगेटिव कनोटेशन में सेट इन नाम की फ्रेजल वर्ब को हम यूज करते हैं।
टेनुअस जानते हो आप, बड़ा ही कमज़ोर, बड़ा ही वीक, बड़ा ही पतला, महीन सा, डेलिकेट सा कहलाती है चीज़ tenuous. There is a tenuous difference between a soldier and a terrorist. एक आतंकवादी और एक सोल्जर के बीच में बड़ा ही महीन सा डिफरेंस होता है। सारा डिफरेंस इस चीज़ पे मैटर करता है दीवार के कौन सी तरफ आप खड़े हैं, है ना। जो आपके लिए बहादुर जवान है, दीवार के पार दूसरे के लिए टेररिस्ट भी हो सकता है। फ्रेजाइल, स्लिम, डेलिकेट और फ्लिम्सी सभी के सभी टेनुअस के सिनोनिम्स हैं। आज आप इसका सिनोनिम देखोगे फ्रेजाइल इस आर्टिकल के अंदर। फिर एक वर्ड है हमारे पास रिकॉन, इसके दो मीनिंग होते हैं। पहला मीनिंग किसी चीज़ को कैलकुलेट करना, किसी चीज़ का अंदाज़ा लगाना, और दूसरा किसी चीज़ को बिलीव करना या अज्यूम करना, मान लेना। रिकॉन वर्ड दोनों ही चीज़ों को बताता है और ये दोनों कनेक्टेड भी हैं। मैं आपको बताता हूँ। It is reckoned that India economy या Indian economy will be second largest by 2050। ऐसा माना जाता है या ऐसा कैलकुलेट किया जाता है कि भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया में दूसरी सबसे बड़ी होगी 2050 तक। तो ये कैलकुलेट भी किया जाता है और कैलकुलेट करने की वजह से ये अज्यूम भी किया जाता है, दोनों का आपस में कनेक्शन है। तो रिकॉन वर्ड दोनों ही वर्ड्स को, दोनों ही मीनिंग को रखता है। इसको भी आज आप आर्टिकल में देखेंगे। सपोज और एस्टिमेट इसके सिनोनिम होते हैं। लास्ट वर्ड है एडमेंट। एडमेंट का मतलब होता है ढीठ, जिद्दी, अनकॉम्प्रोमाइजिंग एंड रिजिड। पेपर है कल लेकिन आज रात में भी पबजी खेल रहा है, है ना। ढीठ और जिद्दी आदमी कहलाता है adamant. Everyone requested him to change his mind but he remained adamant. सभी ने उसको रिक्वेस्ट की कि अपना दिमाग बदल दो, जो हम कह रहे हैं मान लो, लेकिन वो ढीठ और जिद्दी यानी कि एडमेंट बना रहा। अब एडमेंट के सिनोनिम है स्टबर्न, अनयील्डिंग और इंट्रांसिएंट। ये लास्ट वाला जो आप देख रहे हो एडवांस वर्ड है, इंट्रांसिजेंट, है ना, ढीठ जिद्दी आदमी के लिए यूज करते हैं। चलिए एक समरी आपको दे दें बिल्कुल आसान भाषा में, किस बारे में लिखा हुआ आपको पता लगे। देखिए एक संस्था है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, उसने बताया कि 2022-23 में अफगानिस्तान में करोड़ों लोग मरने वाले हैं। अब ये कैसे मरेंगे करोड़ों लोग? किसी बॉम्ब ब्लास्ट में, किसी फायरिंग इंसिडेंट में नहीं, ये सब लोग मरेंगे भूख से, वॉर, ड्रॉट और फेमाइन से। इस बार अकाल भी पड़ रहा है, सूखा भी पड़ रहा है और अनाज ऑलरेडी इनके पास है नहीं। हमारा आर्टिकल ये कह रहा है कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम तो कुछ कर नहीं सकता, ये तो आपको सिर्फ बता सकता है। करने वाले हैं आप, दुनिया भर की कंट्रीज। अब आपको क्या करना है? तालिबानी एक बदमाश लोगों का संस्था है, बदला बदमाश लोगों का ग्रुप है, आप जानते हो, दहशतगर्द हैं, आतंकवादी हैं। इनसे नफरत अपनी बनाए रखो, ये नफरत के लायक भी हैं, है ना। लेकिन अफगानिस्तान के आम आदमी का मुंह देख करके थोड़ा अनाज वहाँ पे भेजो। अपनी नफरत को कायम रखो, लेकिन आपके पास कोई और चॉइस नहीं है, आपको तालिबानियों के साथ काम करना पड़ेगा, इनको खाना देना पड़ेगा, इनको दोगे तो अफगान के लोगों को मिल पाएगा। समझ गए? आज इसकी ऐसे ही कुछ समरी है, डिटेल में आप देखेंगे। आज की टोन है लॉजिकल यानी कि रैशनल, और आप इसको बोल सकते हैं रियलिस्ट। लॉजिकल इसलिए लॉजिक बता रहा है आपको कि इमोशन साइड में कर दो, नफरत अपनी जगह है, लेकिन अब खाना अपनी जगह पे आपको देना ही देना है, रैशनल या लॉजिकल। और रियलिस्ट वो होता है जो रियलिटी को, ग्राउंड रियलिटी को भांप सके। आज के आर्टिकल में आपको यही बताया गया कि सच्चाई क्या है, ग्राउंड रियलिटी ये है। चलिए शुरू कर लें।
अगर किसी कॉम्पिटिटिव Exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो अपनी ऐप को जरूर download करें। प्ले स्टोर और आईओएस दोनों पे अवेलेबल है योर English Tutor. ऐप पे मिलेंगे क्वालिटी कोर्सेज अफोर्डेबल प्राइसेस में, जो कि मैं खुद डिज़ाइन करता हूँ। बैंकिंग का कॉम्बो अवेलेबल है 475 में, एक साल की वैलिडिटी है, प्री और मेंस दोनों की तैयारी आपको करवाई जाती है। आधी वीडियोज़ इसमें आ चुकी हैं, आधी वीडियोज़ अब इसमें आनी शुरू होंगी तेज़ी से। उसी तरीके से आपको मिलेगा बेसिक से एडवांस English राइटिंग स्किल्स का कोर्स, जिसमें आपको हर एक Exam के लिए बिल्कुल बेसिक से मैं लिखना सिखाता हूँ। कोई भी Exam हो, कोई भी टॉपिक हो, ऐसे समरी, रिपोर्ट, प्रेसी, है ना, हर चीज़ इसमें कवर्ड है। अब इस कोर्स की कीमत है एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ एक साल की वैलिडिटी के साथ। इस कोड को अगर आप लगाते हैं तो पाँच सौ पच्चीस रुपये में ये कोड आपको मिल जाता है। जरूर से कोर्स को लगा लिया करो, बेनिफिट ले लिया करो। कोई भी क्वेरी हो रिलेटिंग टू ऐप, इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मेरी टीम आपको रिप्लाई कर देगी। चलिए, कह रहा last week the W F P यानी world food programme, a U N agency said that its estimate of people teetering on the edge of famine worldwide had risen for from 42 million earlier this year to 45 million. कह रहा है पिछले ही हफ्ते कुछ हुआ, लास्ट वीक क्या हुआ भाई? ये जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम नाम की एक एजेंसी है, जो कि यूएन की एक एजेंसी है, यूनाइटेड नेशंस की, संयुक्त राष्ट्र संघ की, कह रहा है इस वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने ऐसा कहा, सेड किया, दैट वो ये कहा कि इसका जो अंदाज़ा है, जो कैलकुलेशन है, जो एस्टिमेट है, और किसका, कह रहा उन लोगों का जो लड़खड़ा रहे हैं, टीटर कर रहे हैं, स्टैगर कर रहे हैं, वोबल कर रहे हैं, बड़ी मुश्किल से चल पा रहे हैं, और किस पे, एकदम एज पे, एकदम कगार पे, और किसकी, फेमाइन की, एक अकाल की, और कहाँ पे, वर्ल्ड वाइड, पूरी दुनिया में। कह रहा है ये जो इसका एस्टिमेट है ना, ऐसे लोगों का जो बिल्कुल मतलब मर, भूख से मरने की कगार पे हैं, कह रहा है इसका जो एस्टिमेट है ना वो रीजन कर चुका है, हैड प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, वो ऊपर आ चुका है, और कहाँ से, पहले वाले 4.2 करोड़ से, यानी कि 42 मिलियन से अर्लियर पहले वाले, इस साल आ गए 45 मिलियन पे, यानी कि 4.5 करोड़ पे। आया समझ में? तो पिछले हफ्ते इन्होंने यही बताया कि हमारे हिसाब से पहले 42 मिलियन लोग थे, अब वो 42 से बढ़ के 45 हो गए हैं, जो हमें लगता है इस साल भूख से मरेंगे। डब्ल्यू एफ पी की वर्ब है सेट, एस्टिमेट की वर्ब है had risen, past indefinite past perfect tense में। राइज, रोज, रीजन, याद है ना, ये राइज की थर्ड फॉर्म है रीजन। टीटर करने का मतलब होता है लड़खड़ाना, पीपल के लिए आया है, वो पीपल जो टीटर कर रहे हैं, लड़खड़ा रहे हैं, लड़खड़ाने के सभी सिनोनिम्स हैं। ऑन द एज ऑफ, इसका मतलब होता है बिल्कुल किनारे पे, बिल्कुल कगार पे। चलिए आगे बढ़ेंगे। एक मिलियन में 10 लाख होते हैं, पता होगा आपको। कह रहा remarkably just one country accounts for almost all those 3 million additional people. कह रहा है रिमार्केबली, रिमार्क करने वाली बात यह है, नोटेबल बात यह है, बड़ी हैरानी की बात यह है, महज एक ही कंट्री है जो अकाउंट फॉर करती है, जो हिस्से, हिस्सेदारी देती है, रिस्पॉन्सिबल फॉर होती है लगभग सारे के सारे उन 3 मिलियन एडिशनल पीपल के लिए। तो 42 से 45 करने में सिर्फ एक ही कंट्री का हाथ रहा है, यानी कि 30 लाख लोगों का जो कंट्रीब्यूशन है सिर्फ एक देश से आया है। आया समझ में? जस्ट वन कंट्री, इसकी वर्ब है अकाउंट फॉर। अब ये अकाउंट फॉर एक कॉमन सी फ्रेजल वर्ब है, आपने इसको हजारों बार देखा होगा। इसका मतलब होता है किसी चीज़ के लिए जिम्मेदार होना। जैसे IT sector accounts for 30% of India's exports. IT sector जिम्मेवार है इंडिया के 30% एक्सपोर्ट्स का। वैसे यूं भी बोल सकता हूँ, one day will all have to account for our deeds. एक दिन हम सभी को जिम्मेदार होना पड़ेगा। We all will have to account for our deeds, अपनी डीड्स का, अपने कारनामों का, अपनी हरकतों का, है ना। तो एक ना एक दिन सबको हिसाब देना है, डीड्स को अकाउंट फॉर करना है, to be responsible for something. अगर वोकैब को सेंटेंसेस में शुमार नहीं कर रहे हो, सेंटेंसेस नहीं बना रहे हो, तो वोकैब वाले पोर्शन से आप जस्टिफ-, जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हो। आप बोलते हो ना मैं भूल जाता हूँ, भूल जाती हूँ, भूल जाता हूँ, मैं लिख के दे देता हूँ, आप भूलते रहोगे, पूरी ज़िंदगी ऐसे ही बीतेगी आपकी, अगर वोकैब के ऊपर सेंटेंसेस नहीं बना सकते हो। अगर सेंटेंस बना लिया, दिमाग में बिठा लिया, फिर वो वोकैब वर्ड आपका अपना बन जाता है। बढ़े आगे, कह रहा Afghanistan is on the brink of a humanitarian catastrophe. कह रहा अफगानिस्तान जो है ना वो ब्रिंक ऑफ है, ऑन द ब्रिंक ऑफ है, वो बिल्कुल कगार पे है, एज पे है। और किसके? एक ह्यूमैनिटेरियन कैटास्ट्रोफी के। कैटास्ट्रोफी का मतलब होता है डिजास्टर, क्लैमिटी, कैटाक्लिज्म, है ना, अपने आप में एक तबाही। और ह्यूमैनिटेरियन होता है मतलब रिलेटिंग टू ह्यूमंस, यानी कि मानवीय। तो ये जो एक कंट्री है ये अफगानिस्तान है और ये बिल्कुल कगार पे है एक मानवीय तबाही के, ह्यूमैनिटेरियन कैटास्ट्रोफी के। आया समझ में? अफगानिस्तान की वर्ब है is on the brink of या ऑन द वर्ज ऑफ। इसका मतलब होता है क्या? इसका मतलब होता है कगार पे। द पैंडमिक इज ऑन या एट द ब्रिंक या verge of another revival. Pandemic फिर से कगार पे आ गई है एक नए रिवाइवल के, फिर से पैंडमिक में नई जान आ गई है, रिवाइवल की कगार पे आ गई है। याद रखें कॉमन सी मिस्टेक है, ऑन ही लगाना, एट मत लगा के आना ब्रिंक और वर्ज के साथ में। कॉमन सी मिस्टेक है ना, ऐसा मिलेगा आपको एट द वर्ज ऑफ, गलत है, एट द वर्ज ऑफ नहीं होगा, क्या बनेगा? ऑन द ब्रिंक ऑफ या ऑन द वर्ज ऑफ। बढ़े आगे, चलो। कैटास्ट्रोफी मतलब तबाही, कैटाक्लिज्म, कैलेमिटी, डिजास्टर, है ना। ह्यूमैनिटेरियन मतलब जो ह्यूमन से रिलेटेड हो। कह रहा है some 23 million Afghans in a country of 38 million face acute hunger. कह रहा है लगभग 2.3 करोड़ अफगानी एक ऐसे देश में जहाँ की पूरी आबादी ही 3.8 करोड़ है, मिलियन मतलब 10 लाख, तो कह रहे हैं 23 मिलियन जो है अफगान फेस कर रहे हैं अक्यूट हंगर को, एक्सट्रीम भूख को। अफगान्स की वो है फेस। अब कैसे कर रहे हैं? कह रहा है of those 8.7 million are in a state of emergency, the second highest category in W P F's, W F P's hierarchy of calamity. कह रहा है इन जो भाई ये तेईस मिलियन है, कह रहा है इनमें से भी ऑफ those, इन तेईस मिलियन में से लगभग आठ पॉइंट सात मिलियन जो है वो एक स्टेट ऑफ इमरजेंसी में है, एक एकदम इमरजेंसी की सिचुएशन के अंदर आ गए हैं। और ये स्टेट ऑफ इमरजेंसी क्या है? ये है सेकंड हाईएस्ट कैटेगरी, और किसमें? डब्ल्यू एफ पी की हायरार्की में, डब्ल्यू एफ पी की स्ट्रक्चर में, और किसकी? क्लाइमेटी की तबाही की। तो इसने स्ट्रक्चर बनाई हुई है लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री, तो सेकंड हाईएस्ट लेवल पे आ गए एट पॉइंट सात मिलियन, मतलब सतासी लाख लोग, मतलब मरने के कगार पे हैं भूख की वजह से। सतासी मिलियन, एट पॉइंट सेवन मिलियन की वो है आर। कैलेमिटी और कैटास्ट्रोफी एक दूसरे के सिनोनिम है। हायरार्की आप जानते हैं, स्ट्रक्चर को बोलते हैं, पहले कौन बाद में कौन, पूरी सीक्वेंशियल स्ट्रक्चर होती है वो कहलाती है हायरार्की। इस वर्ड में खासियत ये है कि इसकी स्पेलिंग अक्सर गलत लिखी जाती है, आप इसको लिख के आते हो हायर प्लस में आर की, ऐसा नहीं है वर्ड, ये वो वाला हायर नहीं है, स्पेलिंग होती है हायर की इसमें H I E R. Spelling error का वर्ड है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा the classification manual explains that by the time the agency declares a famine the highest category, it will be too late to avert the worst consequences because many will have died. कह रहा है जो क्लासिफिकेशन मैनुअल है, जो ये क्लासीफाई करने का इनकी किताब है, किसकी? डब्ल्यू एफ पी की। मैनुअल मतलब किताब, क्लासिफिकेशन मतलब कैटेगरी में बांटने वाली। कह रहा वो एक्सप्लेन करती है कि जब तक बाय द टाइम, जब तक ये एजेंसी डिक्लेयर करेगी एक फेमाइन को, और फेमाइन क्या है? हाईएस्ट कैटेगरी, अकाल जो है हाईएस्ट कैटेगरी की क्लासिफिकेशन है। कह रहा तब तक बहुत देरी हो जाएगी, it will be too late, avoid करने में, अवॉइड करने में, स्केप करने में सबसे खराब नतीजों को, द वर्स्ट कॉन्सिक्वेंसेस को, क्योंकि बहुत लोग तब तक मर चुके होंगे। तो ये सेकंड, सेकंड हाईएस्ट जो है इन्होंने तो कर ही दिया है ना स्टेट ऑफ इमरजेंसी। जो फर्स्ट हाईएस्ट है, जो हाईएस्ट अपने आप में है फेमाइन, जब तक कि इसकी बारी आएगी तब तक ऑलरेडी अफगानिस्तान में काफ़ी लोग भूख से मर चुके होंगे। मैनुअल की वर्ब एक्सप्लेन्स, एजेंसी की वर्ब डिक्लेयर्स, इट की वर्ब विल बी, मैनी की वर्ब विल हैव डाइड। कॉन्सिक्वेंसेज मतलब नतीजे, रिजल्ट, इसके लिए एक अच्छा वर्ड होता है आफ्टर माथ, किसी चीज़ का नतीजा आफ्टर माथ। चलिए आगे बढ़े। अवॉइड आप जानते हैं ना, किसी को अवॉइड करना है, एस्केप करना। छोटे छोटे पैराग्राफ्स हैं इसमें। कह रहा है मैनी आर डाइंग ऑलरेडी, कह रहा बहुत लोग तो ऑलरेडी मर ही रहे हैं, अब कैसे मर रहे हैं। कह रहा है locals report cases of entire family starving to death in their homes. Locals ऐसा रिपोर्ट करते हैं केसेस को जो है पूरी फैमिलीज के स्टार्व टू डेथ हो जाने का अपने ही घरों में। स्टार्व का मतलब है भूखा, डेथ का मतलब है मौत। तो मतलब भूख से ही मारे जाने का, भूख से ही मर जाने का अपने ही घरों के अंदर, ऐसी लोकल्स की रिपोर्ट्स भी आ रही है। और पूरे के पूरे परिवारों की है ना, घर के अंदर ही भूख से मर रहे हैं। लोकल्स की वो रिपोर्ट, स्टार्व टू डेथ का मतलब है भूख से मरना। आगे बढ़ते हैं।
कह रहा poor Afghans are selling their remaining possessions for food. गरीब अफगानी जो हैं सेल कर रहे हैं अपने बचे कुचे माल को, पोजेशन को, रिचेस को, एसेट्स को खाने के लिए। समझ गए? घर की टेबल, कुर्सी, फ्रिज, एलईडी, घड़ी, ऐसी चीज़ें बेच के कहीं से भी पैसे का खाने का जो है जुगाड़ कर रहे हैं। अफगानियों की वो है यहाँ पे आर सेलिंग, पोजेशंस का मतलब होता है रिचेज या एसेट्स। समझ गए? कह रहा some are selling their daughters in the countryside, और कुछ तो बेचारे अपनी बेटियों को बेच रहे हैं गाँवों में जा करके। मतलब गाँवों की साइड में अगर आप देखोगे कुछ अफगानी खाने के लिए अपने बच्चों को भी सेल कर रहे हैं। सम की वो है आर सेलिंग। कंट्री साइड का मतलब होता है गांव की तरफ, कंट्री साइड, देहात को बोलते हैं कंट्री साइड। कह रहा है as the winter sets in the agony will only deepen. कह रहा है जैसे जैसे विंटर सेट इन होगी, अब सेट इन, ब्रेकआउट, इरप्ट, याद है ना, किसी भी नेगेटिव फिनोमिनन का अचानक से शुरू हो जाना। जैसे ही हार्श विंटर्स जो कि अफगानिस्तान में आती भी हैं शुरू होंगी, जो ये एग्नी है, जो ये पेन है, जो ये इनका सफरिंग है, ये सिर्फ डीपन ही होने वाली है और गहराने वाली है। सर्दियों में काम भी नहीं कर सकते आप, काम वैसे भी नहीं मिल रहा है ना, भूख भी लगेगी, तो ये सारे का सारा जो उनका सफरिंग है वो और ज़्यादा गहरा होगा। विंटर की वर्ब है सेट्स इन, एग्नी की वर्ब है will only deepen, set in आप जानते हैं फ्रेजल वर्ब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा अफगान्स या Afghanistan condition was fragile even before the fall of the capital Kabul in August. कह रहा अफगानिस्तान की जो हालत थी वो फ्रेजल थी। फ्रेजल मतलब डेलिकेट, कमजोर, फ्लिम्जी, डेलिकेट, समझ रहे हो ना, एकदम वीक सी। तो अफगानिस्तान की हालत वैसे ही बहुत पतली थी, और किससे पहले, यहाँ तक कि पहले फॉल ऑफ काबुल के कैपिटल के अगस्त के अंदर। तो ये तालिबानियों के आने से पहले ही बेचारे बड़े परेशान थे, अब तो और ज़्यादा परेशानियों पे मतलब बढ़ गई हैं। कंडीशन की वर्ब है वॉज, फ्रेजिल आप जानते हैं, सिंपल सा वर्ड है, ऑलरेडी कर चुके हैं। टेनुअस नाम का जो इसका सिनोनिम है ना, इसको ध्यान देना, इसको आप फाइनेंशियल आर्टिकल्स में देखोगे, टेनुअस रिकवरी मतलब वीक सी रिकवरी, टेनुअस यानी फ्रेजाइल। कह रहा है after decades of warfare around four million Afghans are refugees in their own country with little means of support. कई दशकों के, कई डेकेड्स के वॉरफेयर के बाद, जंगों के बाद, लड़ाइयों के बाद लगभग चार मिलियंस, लगभग चालीस लाख अफगानी रिफ्यूजी हैं अपने ही देश में। और कैसे, ना के बराबर मीन्स के सपोर्ट के, मीन्स मतलब किसी चीज़ को काम करने का उपाय है यानी कि रास्ता, तो उनके पास ना के बराबर कोई उपाय या मीन्स है सपोर्ट के लिए, कोई जॉब नहीं है, कोई पैसा देने वाला नहीं है, अपने ही घर में अपने ही देश में रिफ्यूजी हो गए हैं दशकों की वॉर के बाद। तो ये चार मिलियन की वॉर है, आर देयर आप जानते हैं, देखो ये ऑन एक ऐसा एडजेक्टिव है इंग्लिश में, इससे पहले आपको देयर, माई, आवर, योर कोई भी पजेसिव लगाना पड़ेगा, समझ गए ना। अगर वो अपनी खुद की कंट्री में रेफ्यूजी हैं तो देयर ऑन, मैं अपनी खुद की कंट्री में तो माई ऑन, है ना। ऑन एडजेक्टिव को हमेशा पजेसिव दें। इस रूल को मैं अलग से लिख नहीं रहा हूँ, मैं सिर्फ इसलिए नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि ये रूल आपको ऑलरेडी अच्छे से आता होगा, कई बार आप जो है इस रूल को मेरे साथ कर चुके हो। आगे बढ़े, ये मीन्स नाम का वर्ड वही वर्ड है जो आपको मैंने ऊपर बताया था। वो सभी के सभी नाउन्स जो दिखते तो हैं सिंगुलर प्लूरल, लेकिन होते हैं सिंगुलर। देख रहे हो, मीन्स, मीन्स मतलब किसी काम को करने का तरीका या उपाय, यानी कि जरिया। कह रहा Taliban take over has made everything worse. कह रहा तालिबान के कब्जे, कब्जे के काम ने, टेक ओवर ने हर चीज़ को और ज़्यादा बुरा, बद से बदतर बना दिया है। बैड, वर्स और वर्स्ट, कंपैरेटिव डिग्री हमने यूज़ की है बद से बदतर वाली, ठीक है। टेक ओवर की वर्ब है हैज़ मेड। कह रहा है foreign aid which funded three quarters of government spending has dried up. कह रहा है बाहर से आने वाली जो एड थी, जो मदद थी पैसे की, जो कि फंड किया करती थी सरकार की स्पेंडिंग के तीन चौथाई को, यानी कि 75% को, कह रहा है ये भी ड्राई अप हो चुकी है, ये भी सूख चुकी है, समझ गए। अफगानिस्तान का 75% खर्चा बाहर के देशों से चंदे से चला करता था, वो चंदा बंद हो गया है, एड सूख चुकी है, सरकार का कोई खर्चा अब नहीं चल पा रहा। अ, एड की वो spend has dried up, which की वो फंडेड थ्री क्वार्टर्स, ये आप जानते हैं, कॉन्सेप्ट करवा चुका हूँ मैं आपको ऑलरेडी। वो one third, two fifth, three fourth, one fifth याद है ना। जिसके आगे वन लग जाए उसके पीछे एस नहीं आएगा, जिसके आगे वन लग जाए उसके पीछे एस नहीं आएगा। और जिसके आगे जिस रेशो में वन ना लगाओ, टू लगाओ, थ्री लगाओ, फाइव लगाओ, सेवन लगाओ, वन के अलावा कुछ भी लगाओ, उसके पीछे एस जरूर लगाना है। तो वहाँ ऊपर तो सब जगह से निकाल दिया मैंने, वहाँ पे वन लगा हुआ था, लेकिन थ्री फोर फाइव सेवन इनके आगे एस मुझे लगाना पड़ा। तो ये क्वार्टर्स भी वही है, एक रेशो ही है। थ्री क्वार्टर्स का मतलब क्या है, थ्री फोर्थ है ना, थ्री फोर्थ को थ्री क्वार्टर्स बोलते हैं। तो ये फॉर्मूला आपका वही चलेगा। अब ये कॉन्सेप्ट मैं आपको पूरा नहीं कर पाऊंगा, ऑलरेडी आप कर चुके हो दो तीन बार पिछले दस दिनों में। सेंटेंस मैं आपके सामने रख रहा हूँ, अब मुझे चूज करके बताओ इसको कैसे आप अप्लाई करोगे और वर्ब आप कौन सी देने वाले हो वन क्वार्टर्स को। सेंटेंस को सही करें, डालो कमेंट्स में जिनको आता है, ऑलरेडी आप जानते हो, सही वर्ब को चूज करना है और जो गलती है सेंटेंस में उसको दूर करना है। बढ़ेंगे आगे, कह रहा है the country's foreign reserves of some nine billion have been frozen. Country के फॉरेन रिजर्व जो हैं लगभग नौ बिलियन डॉलर के, उनको फ्रीज कर दिया गया है, अमेरिका ने उनको रोक उन पे लगा दी है। फ्रीज करना मतलब किसी का धन संपत्ति, बैंक अकाउंट, पैसा वगैरह जो है कब्जा लेना और उसके हाथ में ना आने देना।
तो फॉरेन रिजर्व्स की वो है हैव बीन फ्रोजन। कह रहा half a million soldiers and police have lost their jobs and civil servants have gone unpaid for months. कह रहा लगभग हाफ अ मिलियन यानी कि पाँच लाख सोल्जर और पुलिस वाले अपनी नौकरियाँ खो चुके हैं और सिविल सर्वेंट जो हैं वो अनपेड हैं कई महीनों से। वहाँ के तहसीलदार, वहाँ के कलेक्टर, वहाँ के एसडीएम को महीनों से सैलरी नहीं मिली है। पुलिस की वर्ब है हैव लॉस्ट, सोल्जर पुलिस की वर्ब, सर्वेंट्स की वर्ब है हैव गॉन। चलिए आगे बढ़ते हैं, छोटा सा और पैराग्राफ है। कह रहा the W F P reckons it may need as much as twenty two twenty million a month to avert a crisis over the lean winter months. कह रहे ये जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है ये रिकॉन करता है। अब रिकॉन समझ गए ना आप, कैलकुलेट करना, अंदाज़ा लगाना, गिनती करना, एस्टिमेट करना। तो ये यही एस्टिमेट करता है कि इसको ज़रूरत होगी लगभग 220 मिलियन डॉलर की हर महीने अ मंथ। और क्यों करने के लिए भाई, क्या करने के लिए? बचने के लिए, अवॉइड करने के लिए एक क्राइसिस को। और कब? लीन विंटर मंथ्स के दौरान, एकदम विंटर मंथ्स जिनमें इनको कोई काम नहीं मिलता अफगानियों को, है ना, कुछ खाना भी नहीं उगा पाते, ऐसे लीन विंटर मंथ्स के मंथ वन मंथ्स के दौरान इनको इतना पैसा चाहिए होगा। डब्ल्यू एफ पी की वर्ब है रिकॉन्स, इट की वर्ब है मे नीड, अवर्ट का मतलब है बचना। ये लीन मंथ, लीन ईयर, इसका मतलब ही होता है अ मंथ या ईयर विदाउट प्रॉफिट्स या प्रोस्पेरिटी। समझ गए ना। कोई बिजनेस है जिसका इस साल बड़ा घाटा हुआ है तो वो बोलेगा it was a lean year for us. चलिए आगे बढ़े। कह रहा है even if the money arrives it is at best a sticking plaster. कह रहा है यहाँ तक कि अगर मनी आ भी जाती है ना, भाई ये 220 मिलियन आ गया, काम चल गया, खाना खिला दिया, कह रहा आ भी जाता है तो ये अपने अच्छे से अच्छे केस में एट बेस्ट सिर्फ एक जुगाड़ ही होने वाला है। ये 220 मिलियन डॉलर भी जुगाड़ ही है, इससे अफगानियों का लॉन्ग टर्म सोल्यूशन नहीं हो रहा। स्टिकिंग प्लास्टर को बोलते हैं जुगाड़। जब अपनी दीवार में कहीं छेद वेद हो जाता है तो क्या एक प्लास्टर लगा देते हैं उसके ऊपर, सिर्फ वो चिपकाने के लिए होता है। दीवार में छेद अभी भी बरकरार है, आपने सिर्फ जुगाड़ किया है कि छेद आपके मेहमानों को ना दिखे। मनी की वर्ब अराइव्स, इट की वर्ब इज, स्टिकिंग प्लास्टर एक ईडियम है, अ टेम्पररी और इनएडिक्वेट सॉल्यूशन टू समथिंग, जुगाड़। कह रहा no humanitarian organisation can replace the economy of a country, says Robert Mardini of the Red Cross. कह रहा कोई भी चंदा देने वाली ऑर्गेनाइजेशन, ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन रिप्लेस नहीं कर सकती अर्थव्यवस्था को एक कंट्री की। अब बिल गेट्स बोले मैं चंदा दूँगा, अल्टीमेटली अफगानियों को काम करना पड़ेगा, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी तभी वो चंदे का कुछ काम लगेगा, है ना। कह रहा है ऐसा कहने वाले कौन है? ये है Robert Mardini, Red Cross Society के, द रेड क्रॉस के सरकारी संस्था है, इन्होंने ऐसा कहा। ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन की वो है कैन रिप्लेस, मार्डिनी की वो है सेज। आगे बढ़ते हैं, सिंपल सा आर्टिकल है।
कह रहा the trouble is that any such aid would hand billions of dollars to Taliban yet to be recognized by any country as legitimate rulers of Afghanistan. अब बता रहा लोग पैसा दे क्यों नहीं रहे? कह रहे ट्रबल यही है कि कोई भी ऐसी एड आई तो वो हैंड कर देगी कई बिलियंस ऑफ डॉलर्स को, और किसको हैंड करेगी, किसको थमाएगी? तालिबान को। कह रहा है ये वो तालिबान है जो अभी भी रिकॉग्नाइज होना, पहचाना जाना बाकी है, येट टू बी रिकॉग्नाइज्ड है किसी भी देश के द्वारा। और कैसे पहचाना जाएगा? लेजिटिमेट रूलर के तौर पे, सही रूलर के तौर पे अफगानिस्तान के। तो प्रॉब्लम यही है, पैसा सबके पास रखा है लेकिन देना कोई नहीं चाह रहा। कोई भी नहीं चाह रहा कि अफगानियों में, तालिबानियों के हाथ में बिलियन ऑफ डॉलर जाएं, क्योंकि इनको कोई सरकार जो है असली की सरकार वहाँ पे मानता ही नहीं है। ट्रबल की वो इज, एड की वो would hand, hand something to someone, किसी को कोई चीज़ थमा देना। अ, तालिबान के लिए पैसिव इन्फिनेटिव आया, इनको अभी रिकॉग्नाइज किया जाना बाकी है। टू बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। इन्फिनेटिव को पैसिव फॉर्म में to be plus V three लगाते हैं जब इन्फिनेटिव के सब्जेक्ट के ऊपर कोई काम हो रहा हो। तालिबानियों को पहचाना जाएगा, है ना, तालिबानी किसी को नहीं पहचानेंगे, इनके ऊपर काम होगा। चलिए, लेजिटिमेट का मतलब होता है अप्रोप्रिएट, वैलिड एंड जो सही हो। कह रहा था the cabinet includes figure such as Sirajuddin Haqqani who the West considers a terrorist. इनकी जो कैबिनेट है, इनका जो मंत्रिमंडल है, उसमें शुमार है ऐसी बड़ी बड़ी हस्तियां, सिराजुद्दीन हक्कानी, हक्कानी नेटवर्क वाला है ना, जिसको पूरा जो वेस्ट है, पूरा जो अमेरिका है या यूरोप है, कंसीडर करता है, मानता है एक टेररिस्ट। जानते हैं ना हक्कानी के बारे में, हक्कानी नेटवर्क क्या है? पाकिस्तान की आईएसआई की शह पे चलता है ये हक्कानी नेटवर्क, अफगानिस्तान और पाकिस्तान दोनों में। अब ये हक्कानी जो है कैबिनेट का मेंबर है वहाँ पे, तो इसको कौन पैसा देगा? कैबिनेट की वो इंक्लूड्स, वेस्ट की वो कंसीडर। वेस्ट एक इमेजिनरी लोकेशन है, इमेजिनरी लोकेशन है, वेस्ट नाम की कोई कंट्री दुनिया में कॉन्टिनेंट नहीं है। इमेजिनरी लोकेशंस के आगे हम द लगाते हैं, याद है ना, the Greenwich, the equator, the Tropic of Cancer, the West, the northern hemisphere, the North Pole. Imaginary location हमेशा अपने आगे द लेंगी, और जो नॉन इमेजिनरी है, जो रियल है, उनके आगे द नहीं आएगा। शहर, गली, मोहल्ले, कॉन्टिनेंट, देश के नाम के आगे द ना लगाए। ये कॉन्सेप्ट सिर्फ बता रहा हूँ मुंह जबानी, क्योंकि रोज रिपीट नहीं कर सकते हैं, है ना। कह रहा America is adamant that the group form a government that represents all Afghans, all Afghans and guarantee rights for women, girls and minorities. कह रहा है अमेरिका जिद्दी है, हट जिद पे आया हुआ है, एडमेंट है, है ना, रिजिड है, स्टबर्न है। क्या है भाई कि ये जो ग्रुप है ना अफगानिस्तान, ये फॉर्म करे एक ऐसी सरकार को जो रिप्रेजेंट करे, प्रतिनिधि बने, नुमाइंदा बने सभी अफगानियों का।
और जो गारंटी करे औरतों के, बच्चियों के और माइनॉरिटीज़ के राइट्स को, यानी कि हकों को। तो अमेरिका बोलते हैं पहले तुम ये करके दिखाओ फिर पैसा देंगे, और ये क्या बोलते हैं, ये सबसे तो हमारा कोई वास्ता है ही नहीं, हम तो तालिबानी हैं, है ना। अमेरिका की वर्ब है इस, ग्रुप की दो वर्ब्स हैं, ग्रुप फॉर्म और group guarantee. Present subjunctive mood लगा हुआ है, है ना, ग्रुप फॉर्म और ग्रुप गारंटी। दैट की वर्ब रिप्रेजेंट्स, दैट आया है गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट सिंगुलर है तो दैट की वर्ब भी सिंगुलर है, पीछे एस देख रहे हो ना। चलिए, एडमेंट को इनट्रांसिजेंट भी बोलते हैं, बहुत ही अच्छा वर्ड है इसके लिए, सिनोनिम है अपने पास। बाकी स्टबर्न, रिजिड, अनयील्डिंग, अनकॉम्प्रोमाइजिंग, ये अब इसके सिंपल से सिनोनिम्स हैं। आगे बढ़ते हैं, लास्ट पैराग्राफ कह रहे हैं the West demands for basic freedoms for Afghans are entirely justified, but allowing many of the intended beneficiary to starve to death is not a good way to fulfill them. कह रहे हैं जो वेस्ट की डिमांड है, जो अमेरिका और यूरोप की मांगे हैं, और किसकी, बेसिक फ्रीडम्स के लिए, किसके लिए भाई, अफगानियों के लिए। कह रहा है ये एंटायरली जस्टिफाइड है, बिल्कुल जस्टिफाई करने लायक है, बिल्कुल बचाव करने लायक है, सही है। जस्टिफाइड मतलब जिसको सही ठहराया जा सके। कह रहे लेकिन अलाउ करने का काम है, और किस चीज़ को भाई, बहुत सारे इंटेंडेड बेनिफिशरीज को, ऐसे बेनिफिशरीज को जिनको बेनिफिट बेनिफिट चाहिए और जो इंटेंटेड है, जिनको हम चाहते हैं इंटेंशन के साथ बेनिफिट देना है ना, भूखे लोग। कह रहे लेकिन अलाउ करने का काम है कई सारे भूखों को, इंटेंडेड बेनिफिशरीज को अलाउ ये करें कि वो भूखे ही मर जाएं, स्टार्व टू डेथ हो जाएं। कह रहे ये भी एक गुड वे नहीं है फुलफिल करने का इन सभी की सभी डिमांड्स को। तो वेस्ट की बात तो बिल्कुल सही है, काम तो बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन इस बात के चक्कर में लोग भूखे मर जाएं तो ये डिमांड जो है ना, ये सही फुलफिल नहीं हो रही है अगर वेस्ट कर भी रहा है तो। डिमांड्स की वर्ब है आर जस्टिफाइड पैसिव वॉइस में, अलाउइंग की वर्ब है इज, अलाउइंग एक जीरंड है, वर्ब के आईएनजी फॉर्म या वर्ब का इन्फिनेटिव जब सब्जेक्ट बन जाए, जीरंड या इन्फिनेटिव सब्जेक्ट बन जाए, वर्ब हमेशा कैसी लेगा, सिंगुलर लेगा, ठीक है। Allowing is. Starve to death मतलब भूख से मर जाना। कह रहा है withholding life saving aid is reprehensible in almost any circumstances. कह रहा है विदहोल्ड करना, ये वर्ड बड़ा आसान है, विद मतलब साथ में, होल्ड मतलब पकड़े रखना, किसी चीज़ को जाने ही मत देना आगे, कीप बैक करना, अपनी जेब में छुपा लेना, रिफ्यूज़ कर देना देने से। कह रहा है मना कर देने का जो काम है, विदहोल्ड करने का जो काम है, अपने पास रोक लेने का जो काम है, लाइफ सेविंग एड को, जान बचाने वाली मदद को, कह रहा है ये जो काम है ना अपने आप में रिप्रेहेंसिबल है, बड़ा ही शेमफुल या डिस्ग्रेसफुल है, लगभग सभी सर्कमस्टेंसेज में, सभी हालातों में। तो ये तालिबानी कितने भी गंदे लोग हों, लेकिन अगर आप इनकी नफरत के चलते लाइफ सेविंग एड अफगानिस्तान में भेज नहीं रहे हो तो ये काम भी अपने आप में बड़ा डिस्ग्रेसफुल या शेमफुल है। विदहोल्डिंग एक जीरंड है, इसकी वर्ब है इज, आप जानते हैं वर्ब के आईएनजी फॉर्म हमेशा सिंगुलर वर्ब को लेगी। सर्कमस्टेंसेज मतलब हालात, सिचुएशन। रेप्रेहेंसिबल मतलब very bad, egregious, shameful, disgraceful है ना, इसका एक सिनोनिम है इग्रीजियस, लिख दूं क्या, चलो आप भी क्या कहोगे, सर ने बता तो दिया, याद कैसे करूँगा इतने सारे, है ना। ऐसे ही मैं लिखता हूँ, ऐसे ही आप याद करोगे। सेंटेंसेस बनाओ, डायरी बनाओ, 500-700 वर्ड्स ही चाहिए होते हैं किसी भी Exam के लिए। ढंग से बना लोगे तो 500-700 वर्ड में इंग्लिश वाला आपका प्रॉपरली कवर हो जाता है। आ जाओ आगे। कह रहा that need not mean becoming chummy और सपोर्टिव, जस्ट रियलिस्टिक। कह रहा है ये चीज़ जो है ना ऊपर वाली कि भाई तालिबानियों को खाना भेज दो, दिल पे पत्थर रख लो, कह रहा है इसको ज़रूरत नहीं है होने की बहुत ज़्यादा फ्रेंडली यानी कि चमी या फिर सपोर्टिव, है ना। सिर्फ आपके लोग, आपको इस काम के लिए रियलिस्टिक होना है। अफगानियों के साथ पार्टी नहीं करनी है, है ना, वोडका नहीं पीनी है उनको बुला करके। आप तो खाना और वीट भेज दो, दूरी बनाए रखो, नफरत जारी रखो। दैट की over need not, need not mean, chummy का मतलब होता है फ्रेंडली, कॉर्डियल, एक नॉर्थ अमेरिकन वर्ड है फ्रेंडली या कॉर्डियल। कह रहा है Taliban take over is already terrible for Afghans. Taliban का जो कब्जा है वो पहले से ही बड़ा टेरिबल है, बड़ा ही ख़राब है अफगानियों के लिए। टेक ओवर की वो है इस। कह रहा for the West to punish them further by leaving them to starve would be as cruel as anything the zealots with guns are likely to do. कह रहा वेस्ट के लिए पनिश करना इन लोगों को और ज़्यादा छोड़ करके इनको भूखा मरने के लिए, कह रहा वेस्ट के लिए ये पनिश करने का जो काम है वुड बी, ये होगा उतना ही क्रूअल, उतना ही निर्दयी, उतना ही खूंखार जितना कि जितना कि ऐसा होता है जो जेलट्स के हाथ में, जेलट्स का मतलब होता है रेडिकल्स, एक्सट्रीमिस्ट, मारने मारने वाली बात करने वाले जेलट्स, है ना। ये बिल्कुल उतना ही क्रूअल है जितना कि जीलट्स के हाथ में, जीलट्स हैं जो ये गन्स के साथ में है और जो क्रुएल्टी ये करने वाले हैं। तो अगर अफगानियों को आप, तालिबानियों को आप बोल रहे हो कि ये रेडिकल हैं, है ना, खून खराबा करते हैं, गन्स के साथ में बड़े क्रूअल हैं, तो अगर आप खाना नहीं भेज रहे हो तो आप भी उतनी क्रूअल्टी उसी बराबरी की दिखा रहे हो। टू पनिश इन्फिनेटिव है, वुड भी इसकी वर्ब है। इन्फिनेटिव एक सब्जेक्ट का काम कर रहा है, नाउन का काम कर रहा है, इसलिए एज क्रूअल एज बीच में एडजेक्टिव को लगाया गया है। पनिश करना क्रूअल होगा, समझ गए ना। सब्जेक्ट क्या है, एक नाउन की तरह काम कर रहा है पनिश, इसलिए नाउन के लिए हमने एडजेक्टिव यूज़ किया, ना कि क्रूअली एडवर्ब को यूज़ किया। जेलट का मतलब होता है, बता दिया, एंथुजियास्टिक, फैनेटिक, रेडिकल, मरने मारने की बात करें, जिसका दिमाग खराब हो रिलीजन के नाम पे या किसी आइडियोलॉजी के नाम पे, जीलट्स की वर्ब है आर लाइकली मतलब पॉसिबल। चलिए छोटा सा आर्टिकल है, आर्टिकल तो लंबा है लेकिन मुश्किल ज़्यादा था नहीं, है ना। लर्निंग लेसन इसमें बहुत सारे थे इसलिए मैंने इसको लिया। कभी-कभी इस तरह के आर्टिकल्स भी पढ़ लेने चाहिए ताकि अपना दिमाग हर तरह के सिचुएशन से निपटने को तैयार हो। अपने क्विज पे आ जाओ, सब कुछ आसान है। A temporary solution to a problem क्या कहलाता है? जेलट कहलाता है, हायरार्की कहलाता है, इंट्रांसिजेंट कहलाता है या स्टिकिंग प्लास्टर कहलाता है। वन वर्ड है, ईडियम है, बता दो, बड़ा आसान है ना, कर सकते हो। सेकंड वाले में क्या करना है, ये आपको फॉर्मूला मैं करवा चुका हूँ कैसे क्वार्टर क्वार्टर थ्री वन कैसे लगाना है, और आप ये भी जानते हो इसको कैसी वर्ब दी जाए।
ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, नीचे हिंट रखी हुई है, कमेंट सेक्शन में जाओ, फर्स्ट कमेंट में आंसर है, वहाँ से इसको मैच करना है आपको। तो इसमें दोनों एरर्स को आपको खुद से सही करना है, हिंट मैंने आपको दे दी है। फोर्थ और फिफ्थ में क्या करना है, यहाँ पे चेक करना है एट द ब्रिंक ऑफ लिखें या ऑन द वर्ज ऑफ लिखें, एट और ऑन में से क्या सही होता है इस फोर्थ वाले में। और फिफ्थ वाले में आपको चेक करना है फ्रेंडली, फ्रेंड्स, फ्रेंडलियर और या फ्रेंडलीली, एज और एज के बीच में अब क्या लगाओगे। पांचवा वाला मुझे पता है आप में से नब्बे लोग नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी कोशिश ज़रूर करना। मैं इसकी डिटेल से हिंट डालने की कोशिश करूँगा कमेंट सेक्शन में। पांचों के आंसर रखें फर्स्ट कमेंट में हिंट्स के साथ, जाके चेक करो आउट ऑफ फाइव कितने मार्क्स मिले, ज़रूर से मुझे बताएं। आ, आपका इस पूरे मामले पे क्या टेक है, क्या ओपिनियन है, क्या लगता है आपको, क्या हमें कोऑपरेट करना चाहिए या फिर भूखे मर देना चाहिए, मर दे छोड़ देना चाहिए अफगानियों को, सिर्फ इस मामले में कि हमें तालिबान से नफरत है। ज़रूर से दो तीन सेंटेंसेस में लिखना, लिखोगे तो आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छी होगी। आ, मुलाकात होगी कल की क्लास में। कोई भी क्वेरी हो रिलेटिंग टू कोर्सेज, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करके मुझे बता सकते हैं, मेरी टीम आपको रिप्लाई करेगी। ऐप या रिलेटेड कोर्स रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर आपके लिए खुला है। Until then, signing out.